यूपी की धर्ती से प्रभुराम और प्रभुकर्ष्ण की भूमी से भक्ती, भाव और आध्यात्म की एक और धारा प्रवाहित होने को लालाईत है आज पुझ्य संतों की साधना और जन्मानस की भावना से एक और पवित्रधाम की नीव रखी जा रही है अभी आप संतों आचारियों की उपस्तिति में मुझे भग्य कल की धाम के सिलान्यास का सौभागी मिला है मुझे विश्वास है कि कल की धाम भारतिय आस्था के एक और विराठ केंद्र के रूप में उभर कर सामने आएगा मैं सभी देश्वास्यों को और विश्व के सभी स्रधालूओं को शुब कामनाय देता हूँ अभी आचारिय जी कह रहे थे कि 18 साल की प्रतिक्षा के बाद आज ये अउसर आया है वैसे भी आचारिय जी कई ऐसे अच्छे काम है जो कुछ लोग मेरे लिए ही छोड़ करके चले गए हैं और आगे भी जीतने अच्छे काम रह गए हैं ना उसके लिए बस ये संतों का जनता जनारदन का आशिरबाद बना रहे उसे भी पूर करेंगे साथियों आज छत्रपती सिवाजी महराज की जन्म जैंती भी है ये दिन इसलिए और पवित्र हो जाता है और ज्यादा प्रेरणा दायक हो जाता है आज हम देश में जो सांस्कृतिक पुनरोदय देख रहे हैं आज अपनी पहचान पर गर्वर और उसकी स्थापना का जो आत्म विश्वाफ दिख रहा है वो प्रेरणा हमें छत्रपती सिवाजी महराज से ही मिलती है मैं इस अउसर पर छत्रपती सिवाजी महराज के चरणों में स्रद्धा पुर्वक नमन करता हूँ उन्हें स्रद्धांजली अर्पित करता हूँ ABP News आपको रखे आगे